तो लॉजिक के कुशिन एक्सरसाइज को हम कॉंटिनू करते हैं लास्ट टाइम हमने टूट टेबल्स को प्रूफ किया था आज भी हम लोग टूट टेबल्स को ही प्रूफ करेंगे बट LHS और RHS के पैटन यह और ज्यादा सिंप्रल है क्योंकि आपको पता रहेगा कि एंसर क क्या आना चाहिए और हमें LHS और RHS ऐसा प्रूफ करना है तो कुश्चन नमबर टू यूजिंग टूट टेबल्स को प्रूफ following logical equivalences first one negation P and Q equivalent P or Q and negation P negation P and Q equivalent P और Q and negation P तो मैं LHS के साथ शुरू करता हूँ पहले LHS में क्या है negation P and Q तो पहले P क्यों निकाल लेते हैं दो ही variable है 2 is to 1 2 true 2 false 1 true 1 false 1 true 1 false फिर मैं negation P निकाल लेता हूँ false false true true negation P and Q negation P and Q ये दोनों multiply होंगे बरबर तो 0 into 1 0 0 into 0 0 1 0 बरबर next RHS P और Q and negation P RHS solve करते हैं दो variable fits है P Q 2 true 2 false 1 true 1 false 1 true 1 false तो P or Q निकाल है ट्रू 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 प्लस करना है राइट ट्रू फॉल्स ट्रू जिरो प्लस वन वन फॉल्स राइट यह पाट हो गया अभी हमारा दी और क्यू अब आम नेगेशन पी लिखेंगे फॉल्स फॉल्स ट्रू रईट अब क्या होगा इन दोनों के बीच का and मतब लेट इट बी A और लेट इट बी B तो A and B and मतलब into फॉल्स फॉल्स ट्रू फॉल्स जड़ा चेक करो LHS और RHS एकोल है क्या करेक्ट है न therefore LHS is equal to RHS काफी सारे सम है तो जिस जिस से हम लोग easily prove कर सकते हैं ठीक है मैं alternate numbers के rate of sums को prove करता हूँ ठीक है और maximum questions इसमें से हुमग दूपा पी बाइ कंडिशनल क्यू एक्विएलेंट निगेशन ओफ पी और क्यू अन निगेशन ओफ पी अन्ड क्यू तो LHS फिर से दो विरीबल पी क्यू पी बाइ कंडिशनल क्यू दो ट्रू दो फाल्स तू फाल्स तू फाल्स ठीक है तो पी बाइ कंडिशनल क्यू डबल की जोडी बरवर डबल की जोडी को false बना दिया रईट सॉरी true बना दिया दो दो की true को true दो false को true true false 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 true false बरवर यह मेरे lhs all हो गया now let us solve rhs correct तो p q दो true दो false एक true एक false एक true एक false तो p और q right p और q क्या बनेगा फिर्स्ट यह वाला solve कर रहे bracket p और q और मतलब प्लस true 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 false right next यह solve करते है p and q उसके बाद उसका negation निकालेंगे p and q n मतलब इंटू तो true false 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 अब उसका निकालेंगे negation negation of p and q बाहर साही ने देखो negation का false true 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 अब ये a और ये b right p और q negation of p and q इनके बीज का sign क्या है and तो let us perform a and b तो a and b multiply 0 right true true finalist false ये है RHS का answer let us check with LHS true false false true false अच्छा और बाकी है sorry sorry ये पुरा हो गया ना bracket ये पुरा solve हो गया अब इसका भी negation तो negation of a and b right ये हमारा answer नहीं है तो क्या बनेगा true false false true now check negation of a and b मैंने ये वाला parts नहीं किया था देख रहाँ answer बैच हो गया therefore LHS is equal to RHS oh yeah next question number सम्झो फिफ्ट और कराऊ तो P और Q implies R is equivalent to P implies R and Q implies R इस बार मेरे पास team variable है that is P Q और R तो Ratio क्या है 4 is to 2 is to 1 तो चलो लिख लेते हैं चार true 4 false 2 true 2 false 1 true 1 false 1 true 1 false true false true false ब्रवर let us solve LHS first bracket P or Q P or Q बता प्लस 1 plus 1 1 plus 1 1 plus 0 1 plus 0 0 plus 1 0 plus 1 0 plus 0 0 plus 0 ब्रवर next P or Q implies R मतलब यह first और यह second implies P or Q implies R तो P or Q implies R true के पीछे false है तो पहरे यह देखना है अपना इस साइड first वाला true के पीछे false है तो false true के पीछे false है तो false true के पीछे false है तो false बाकी सारे true यह है LHS का अंसर let's go for RHS क्या है P implies R and Q implies R तो फिर से तीन वेरियेबल PQR chart true chart false do true dou false dou true dou false a一 true एक false एक तू एक फॉल्स एक तू एक फॉल्स एक फॉल्स हो गया तो देखो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे पहला bracket P implies R और उसको solve करते है P और R True के पीछे False True के पीछे False तो False True के पीछे False ये False True के पीछे False तो और होने से रहा तो बनेगा बाकी सारे True आठ है तो आठ होना चीए एक दो तीन चार पाच्छे साता P implies R होगे Next Q implies R निकाल गए Q और R True के पीछे False ये पहला वड़ा False True के पीछे False ये वड़ा बाकी कोई नहीं है तो True एक दो तीन चार पाच्छे साता बरोबर लाइन से बनाऊ हाँ Confusion हो रहा है तो ये रहा So Suppose this is A and this is B तो A और B इसके बीछ में हम क्या perform करने वाल है AND तो A and B Right So let us perform A and B So what it will become True into True True Zero into Zero Zero One into One One Zero into One Zero One Zero Final answer Let us set True-False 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 True True-False एक दो तीन चार पाच्छे सात इदर गरवड हुआ है यहापे मैंने एक कर रिजन नहीं निकाला हुआ ओके तो देर्फोर LHS is equal to RHS Clear उसे पहले वाले पार्ट से क्या चिज़े से है हमें LHS equals to RHS प्रूव करना है तो खुछ सम्स करोगे और नेक्स वीडियो में मैं इसी तरीके के और सम्स ले क्या हूँगा Second one करो तुम लो Negation of P और Q और Negation P and Q Equivalent to Negation P और Fourth one P implies Q implies P Equivalent to Negation P Implies P implies Q ये दो हूमक करो Next वीडियो में मैं बाकी के दो कोशेंस करता हूँ दो तीन कोशेंस करता हूँ Clear? Bye everyone So वीडियो को इसी लेक्चर में continue करता है एक और question थोड़ा tough होगा Question number nine Negation of P or Q Or And sorry P or Q And R Is equivalent to R Let us start LHS Tien variables है P, Q, R So let us write it Four Is to Two Is to One Right Do true Do false Do true Do false 1 true 1 false 1 true 1 false 1 true 1 false 1 true 1 false Correct तो doubt ना हो इसलिए मैं थोड़ा इसका bifurcation कर देता हूँ तो तुम लोग को line by line properly समझ में आए Last video में मैंने यह नहीं किया था तो शायद तुमें confusion create ठीक है? Last one यह और यह है तो शुरू करते है First one हमें निकालना है P और Q So let us take out P और Q तो P और Q P और Q मतलब और मतलब प्लस यह रहा P और Q True बरब है P और Q को ध्यान दो 1 प्लस 1 वन 1 1 1 1 1 0 Right? अब उसका क्या निकालना है मुझे? Negation So let us find The negation of P और Q क्या बनेगा? False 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 True True Correct? आगे सौल करते है त्यान से देखो तो आट टाइम लग रहा है Because of Line Extension इसके Bifurcate करके समझाना पढ़ रहा है मुझे Negation of P और Q निकल गया अब next वाला पार्ट यहाँ पर P और Q वापिस है तो मैं वापिस लिख लेता हूँ चलब P और Q तो क्या बनेगा? कॉपी कर दो True, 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 True True False, False अब इन दोनों के बीच में क्या है? और ओपरेटर Suppose A, B तो we are going to perform A और B तो A और B प्लस करना है True, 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 True राइट, ट्रू, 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 सारे ट्रू में बदल के, करेक्ट प्लस करो, 0 प्लस 1 is 1, 1 प्लस 1 is also 1, now last one, ध्याम से देखो, A और B ये तो पर्फॉर्म हो गया, and R, A और B, and R, तो R के साथ multiply करना पड़ेगा, तो ध्याम से देखो, ये true into true, that is true, false, true, false, पहले true, फिर false, false, next, true into true, true, true into false, false, true into true, true, true into false, false, true into true, true into false, false, आगया ये, now let us see RHS, RHS में क्या है, only R, so what is the value of R, एक का रिशो, true, false, true, false, true, false, एक, दो, तीन, चार, पाच्छे, साथ, आठ, आठ, तस चेक, करेक्ट है न, तो therefore, LHS is equal to RHS, clear, ओके, एक और देखते हैं, I hope, तुम लोगों को समझ में आया हो, तो अगर नहीं समझ में आया हो, तो comment box में, या मुझे personal message करो, कि ये पार्ट मुझे समझ में नहीं आया, मैं वापिस next वीडियो में ये समझाऊँगा, तो ये और दो सम्स, तुम लोगों खुद से try करो, I hope, तुम लोगों को आ जाएगा, और अगर तुम्हें आया, इसका मतलब तुमने logic का three marks fix कर लिया है, अपने board exams के लिए, clear, ये दो questions करो, P implies Q and R is equivalent to, P implies Q and P implies R, okay, चार questions मैंने किये, चार questions तुम लोग करो, खुद से करके देखो, solution आया, LHS equals to RHS prove हुआ, then you are perfect, improve table generation, clear, thank you everyone, bye.